नमस्कार दर्शक मित्रों हुचुवाई शालिपो बारू अने आप जोई रहाचो सुवराश्टरनी असमीता नियोज चैनल तो करिए एक नजर आज ना मुख्य समाध चार पर समस्त मुस्लिम समाज ना गर्वनी वाद भारत देश ने गुजरात रजना वतनी कुरसत गामना दिकरी हुमेरा गरास्या इंगलेंड प्रिटन मां काउंसिलर ने मेयर पस संबाडी स्पीकर बनी बारत नो गुजरात नोंने कुदसत गामना गरास्या समाध नु नाम रोसन कर आज रोद कुर्सत गाम मा सन्मान समारों मा हाजरी आपी उमेरा अने तिमना माबाप ने परिवार जनों ने सन्मानित करी दुवा करी कि आपनी दिखर्यों आविजरीते एजुकेसन लई खिद्मत ना रस्ता थी उचकक साई बिराज मान थाई ते आपना सव माटे गवरों आपना भारत ना ने गुजराना कुसत गाम नी आ प्रथम मुस्लिम मैला स्पिकर दरीके बृतेन मा बिराद मान थे आप सव दुवा करो अने संकल्प करो कि आपना समादना दिकरा दी करियो दिन दुनिया मा तरक्की हासिल करे आमीन मेरा नाम हुमेरा रफीक गरासिया है I'm the councillor and speaker of London Borough of Hackney आप सब का शुकरिया के आप सब ने मुझे बुलाया और मान सर्मान दिया और इजड़ दिया I say thank you very much ये गाव कुरसत मेरे गानफादर मुस्तफा वजीर गरासिया और मेरा फादर रफीक गरासिया का गाव है So मैं चाइड़ से कुछसत विजट करती आई हू And inshallah I will continue to do so मैं 25 यह ओओ मैं चौंसलर बनी अभ ये मैं सेकंड तर्म है This year in 2022 मैं 25 यह ओओ मैं स्पीकर बनी मैं सबसे कम उमर की इंडिन मुस्लिम कौंसलर और स्पीकर भी हू Alhamdulillah Thank you Thank you मैं मुपूरी मुस्ति पादी मैं एकी इंडियन हू And when I was first elected I was the only hijab wearing councillor I joined politics at the age of 15 And I feel very privileged to be in this position today Alhamdulillah Allah का बहुत शुकर है The reasons behind my achievements are simple First, Allah Always place Allah first and never forget Him Pray your salah, make dua and give charity It's crucial that we always remember Allah So बेशक Allah का मियादी जरूर देगे Inshallah Allah है तो हम सब है Secondly, the support of my father and my mother Rafiq and Najma Garafia My father and mother के बहुत बहुत शुकर भुजार हो के उनके support से में ये मुकाम पे हो और आज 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 के सामने सीकर बनके खरी हो Alhamdulillah आप सब लोग अपने बच्चों को दीनी तालीम दो और एड़ुकेशन दो दोनो ही जरूरी है Education is very important If you want to succeed in life along with deed Please educate your children Regardless of their gender Boys and girls both deserve equal opportunities and a right to education आज कल के लर्किया स्टीज में लर्कों से भी जादा आगे है Mashallah Please